दोस्तों, अगर आपने कुछ दिनों पहले या फिर कुछ महीनों पहले एक iPhone लिया है जिसकी Battery health जो है वो काफ़ी जल्दी कम होती जा रही है, और अगर आप एक लॉन्ग टाइम iPhone यूज़र हो जिसकी Battery health परसेंटेज जो है वो 80% के आसपास पहुंच चुकी है, 82 83% के आसपास, और आप इस परसेंटेज को मेंटेन करके रखना चाहते हो। इसके अलावा अगर आपके फ़ोन की बैटरी काफ़ी जल्दी ख़त्म हो जाती है तो इस चीज़ से आपको कैसे ओवरकम करना है, साथ ही आप अपने स्मार्टफोन को फास्ट चार्ज कैसे कर सकते हो, सब बात करेंगे इस वीडियो में। तो बिना टाइम वेस्ट किए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। दोस्तों, मैंने अक्टूबर में और नवंबर में इन दोनों ही स्मार्टफोन को खरीदा है, iPhone 11, iPhone 12 को। इन दोनों की ही जो Battery health है ये 100% पे है। तो ये मैंने कैसे किया है, आपको कौन से चार्जिंग साइकिल्स, आपको फ़ोन अपना चार्ज कैसे करना चाहिए, आपको अपनी Battery health मेंटेन कैसे करनी चाहिए, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। पिछले कुछ दिनों से मेरे पास instagram में आप लोगों के मैसेजेस की लाइन लग चुकी है, Battery draining के बारे में बताओ। कुछ वीक्स के अंदर यानी 3 या 4 वीक्स के अंदर लोगों की 4-4% Battery health कम हो चुकी है। बेसिकली इसका जो रीज़न है ये चार्जिंग साइकिल्स के ऊपर डिपेंड करता है। आप अपने फ़ोन को कैसे चार्ज करते हो, उसको कैसे यूज़ करते हो, ये सब कुछ इन दोनों ही चीज़ों पर डिपेंड करता है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं फ़ोन चार्जिंग की, कि आपको फ़ोन चार्ज कैसे करना चाहिए जिससे आप फास्ट चार्ज कर सकते हो। दोस्तों, सबसे पहला पॉइंट है कि आपको एप्पल का ओरिजिनल चार्जर यूज करना चाहिए, किसी भी आपको थर्ड पार्टी चार्जर का यूज नहीं करना चाहिए। दूसरी चीज ये आती है कि जब भी आप अपने स्मार्टफोन को चार्ज करते हो, आप अपने स्मार्टफोन का केस जरूर रिमूव करो, because अगर आप अपने स्मार्टफोन को केस लगा हुआ चार्ज करते हो तो इससे आपको दो प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। पहला कि आपकी जो बैटरी है वो काफ़ी धीरे धीरे चार्ज होगी और आपका डिवाइस जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्लो हो सकता है। इसके अलावा दूसरा, इसमें लिथियम आयन बैटरी देखने को मिल जाती है, जिसको अगर आप हीटेड एरिया में रखते हो तो उसका Battery health जो है वो कम हो सकता है, उसकी जो चार्जिंग कैपेबिलिटी है वो कम हो जाती है। और अगर आप अपने स्मार्टफोन को काफ़ी ज़्यादा फास्ट चार्ज करना चाहते हो तो सिंपली उसको फ्लाइट मोड में रखो। जैसे ही आप अपने फ़ोन को फ्लाइट मोड में रखते हो तो स्मार्टफोन आपके सारे काम करना बंद कर देता है और इसका जो पूरा फोकस है ये चार्जिंग की तरफ चला जाता है। तो इससे आपको काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलेगा चार्जिंग स्पीड में। और अगर आपको अपना फ़ोन यूज़ नहीं करना है तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि जब भी आप फ़ोन अपना चार्जिंग पर लगाते हो, सिंपली अपना फ़ोन जो है वो स्विच ऑफ कर लो, जिससे आपको काफ़ी अच्छा चार्जिंग देखने को मिल सकती है और जो बैटरी है वो अपनी फुल कैपेबिलिटी में चार्ज होगी। सो दोस्तों, इस तरीके से आप अपना जो स्मार्टफोन है काफ़ी जल्दी, काफ़ी ज़्यादा फास्ट चार्ज कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं आपकी जो Battery draining होती है उसको आप कैसे कंट्रोल कर सकते हो। सबसे पहला पॉइंट, आपको अपनी फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद जनरल में जाने के बाद आपको बैकग्राउंड ऐप रिफ्रेश दिखाई देगा। इस पर टैप करके सबसे ऊपर आपको बैकग्राउंड ऐप रिफ्रेश को ऑफ करने का ऑप्शन दिखाई देगा, इसको सिंपली ऑफ कर दो। ये आपकी काफ़ी ज़्यादा बैटरी को कंज्यूम करता है। इसके अलावा आपको आपकी सेटिंग्स में जाके, प्राइवेसी में जाके लोकेशन सर्विस को देखना है। और अगर आपका कोई भी ऐप ऐसा नहीं है या फिर आप मेरी जैसे हो कि आप अपनी लोकेशन को यूज़ नहीं करते हो तो प्लीज़ उस लोकेशन को टर्न ऑफ कर दो, because ये आपकी आधे से ज़्यादा बैटरी को खा जाते हैं जब भी आप कोई एप्लीकेशन यूज़ करते हो लोकेशन सर्विसेज वाला। अगर इसको नहीं बंद कर सकते तो नीचे आपको काफ़ी सारे ऐप्स दिखाई देंगे, उन सबको आप स्पेसिफिकली जो भी ऐप, जिस भी ऐप में आप लोकेशन नहीं यूज़ करते हो सबको आप इंडिविजुअली मैनेज कर सकते हो, वहाँ से डायरेक्टली ऑफ कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप अपनी फिटनेस ट्रैकिंग अपने फ़ोन में नहीं करके अगर मी बैंड में करते हो या फिर किसी भी और जो भी आप बैंड वगैरह पहनते हो या फिर एप्पल वॉच जो कुछ भी आप पहनते हो अगर उसमें करते हो तो यही प्राइवेसी में आपको सबसे नीचे दिखाई देगा motion and fitness. Motion and fitness में जाके फिटनेस ट्रैकिंग को आपको ऑफ कर देना है। तो आपका ये जो डिवाइस है ये आपकी जो एक्स्ट्रा सेंसर्स यूज़ करता है जिसमें आपकी काफ़ी सारी बैटरी चली जाती है वो नहीं जाएगी। इसके अलावा आपको यहाँ पे ऑटो ब्राइटनेस को ऑफ रखना है। आप मैन्युअली ब्राइटनेस को स्विच कर सकते हो अपने हिसाब से, जितनी कम से कम रख सको वो ज़्यादा बेटर होता है। इसके अलावा आपको ब्लूटूथ और आपका वाईफाई जो है इसको ऑफ रखना है। जब भी आप यूज़ नहीं कर रहे हो तो इसको ऑफ रखना, और ऑफ डायरेक्टली यहाँ से नहीं करके ऊपर कंट्रोल सेंटर से ऑफ ना करके आपको सेटिंग्स में जाके और वाईफाई से जाके इसको बंद करना है, because अगर आप ऊपर डायरेक्टली वहाँ से करते हो तो वो बारह घंटों के अंदर फिर से चालू हो जाता है, तो इनडायरेक्टली आपकी जो बैटरी है वो यूज़ होती है। इसके अलावा अगर आप भी ऐसे एप्लीकेशंस को किल करते हो और आप सोचते हो कि ऐसे किल करने से मेरा बैटरी काफ़ी रिफ्रेश फील करती है या फिर रिफ्रेश बटन टाइप का दब जाता है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आप instagram को ऑफ करके और फिर थोड़ी देर बाद फिर से उस instagram पे जाते हो तो आपके फ़ोन को दो बार मेहनत करनी पड़ती है उस ऐप को खोलने में। लेकिन अगर आप ऐप स्विचर से डायरेक्टली उस ऐप पे जाते हो तो वो आपकी रैम में सेव्ड रहता है। बट अगर दिन में एक एप्लीकेशन आप बार बार यूज़ करते हो और उसको बार बार किल कर देते हो तो ये आपके फ़ोन के लिए अच्छा नहीं है। फ़ोन को काफ़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है उस ऐप को बार बार खोलने में। इसके अलावा एक शेक टू अंडू वाला ऑप्शन आपको दिखाई देगा, उसको भी आप ऑफ कर लो ताकि जो मोशन सेंसर है वो उसको डिटेक्ट ना करना पड़े। अगर आप उस ऑप्शन को ऑन कर देते हो तो आपका जो फ़ोन है कंटिन्यूसली ये डिटेक्ट करता रहता है कि आपका फ़ोन हिल तो नहीं रहा, आप उसको शेक तो नहीं कर रहे हो। जैसे ही आप शेक करते हो तो अंडू का ऑप्शन स्टार्ट हो जाता है। तो अगर आप उसको ऑफ कर दोगे तो आपका फ़ोन डिटेक्ट ही नहीं करेगा कि इसको हिलना है कि डुलना है कि जो कुछ भी है। ये भी आपके फ़ोन की बैटरी में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। इसके अलावा अगर आपके पास एक ओलेड डिस्प्ले वाला फ़ोन है, यानी कि iPhone 12 है, iPhone 10 है, टेन एस है, जिसमें भी ओलेड डिस्प्ले आपको देखने को मिलता है, इसमें अगर आप डार्कन वॉलपेपर्स यूज़ करते हो, जैसे कि आप फुल ब्लैक वॉलपेपर यूज़ करते हो, और साथ ही अगर नाइट मोड का यूज़ करते हो, यानी कि वो जो डार्क मोड का यूज़ करते हो, तो ये एक बहुत ही अच्छी बात हो जाती है। आपकी जो बैटरी है ये काफ़ी कम यूज़ करेगा आपका स्मार्टफोन, जिससे आप काफ़ी अच्छी खासी बैटरी बचा सकते हो। तो दोस्तों अब बढ़ते हैं हमारे तीसरे और आखिरी और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट की तरफ कि आप अपने Battery health को मेंटेन कैसे कर सकते हो। तो इसका सिंपल और सीधा ट्रिक ये है कि आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि आपको अपने फ़ोन की बैटरी को 40% से नीचे नहीं होने देना है। मतलब अगर 40% से नीचे बैटरी हो जा रही है कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उसको तुरंत पे चार्ज पे लगाओ। अगर आप गेमिंग कर रहे हो, आपका स्मार्टफोन 80% चार्ज है, खेलते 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 अगर वो टेन परसेंट भी आ जाता है तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन उसको फटाफट से चार्ज करके फोर्टी परसेंट से ऊपर कर लो। आपको ये बैलेंस बना के रखना पड़ेगा। अगर आप अपने स्मार्टफोन को हमेशा फोर्टी परसेंट से ऊपर रखते हो चार्ज, तो ये आपके फ़ोन की बैटरी के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। फॉर एग्जाम्पल, आपने सुबह एटी परसेंट फ़ोन चार्ज किया है, रात तक उसकी बैटरी ट्वेंटी परसेंट बच गई है। अब आप उस फ़ोन को रात भर छोड़ देते हो कि मैं उसको सुबह उठ के फिर से चार्ज करूंगा और पूरा दिन यूज़ करूंगा, तो ये आपके फ़ोन के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल होता है। आपको ये चीज़ ध्यान रखनी पड़ेगी कि अगर आप अपना स्मार्टफोन ट्वेंटी परसेंट पे छोड़ देते हो और वो रात भर ट्वेंटी परसेंट पे ही रहेगा, यानी कि बेसिकली आप सुबह उठोगे तो आपको बैटरी परसेंटेज और कम देखने को मिलेगा। बट आपको ये, ये गलती कभी नहीं करनी है। अपने फ़ोन को कम से कम फिफ्टी परसेंट तक चार्ज रखो ताकि वो सुबह तक फोर्टी परसेंट आपको मिले। और अगर ये सारी चीज़ें नहीं कर सकते हो तो ऑप्टिमाइज Battery health को ऑन करके और अपना जो फ़ोन है उसको रात भर चार्ज पर लगा सकते हो। अगर अभी भी समझ में नहीं आया तो मैं आपको बताता हूँ। दो लोग हैं, एक बंदा है जो अपना फ़ोन सुबह चार्ज करता है, जो काफ़ी ज़्यादा हैवी यूज़र है, उसने काफ़ी देर यूज़ किया, फोर्टी परसेंट तक आया, उसने फिर से चार्ज किया, उसने शाम को फिर से यूज़ किया फ़ोन को, फिर से बैटरी कम हुई, रात को उसने फिर से चार्जिंग पे लगाया और सो गया। और ये जो बंदा ये काफ़ी ज़्यादा हैवी यूज़र है। अब वहीं बात करते हैं एक दूसरे बंदे की, उस वो सुबह उठा, उसने फ़ोन अपना चार्ज किया, दोपहर तक उसकी चार्जिंग फिफ्टी परसेंट हो गई, शाम तक उसकी चार्जिंग ट्वेंटी परसेंट के आसपास बची और उसने सोचा मैं इस फ़ोन को छोड़ देता हूँ, सुबह उठ के चार्ज कर लूंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सुबह वो उठा, उसको फिफ्टीन परसेंट के आसपास बैटरी परसेंटेज देखने को मिला, उसने फिर से चार्जिंग पे लगाया और फिर से चल दिया। अब आप इन दोनों में से बोलोगे कि जो हैवी डेटा वाला यूजर है, जिसने दिन में दो या तीन बार अपने फोन को चार्ज किया, उसका Battery health या बैटरी साइकिल्स काफी जल्दी खत्म हो जाएंगे एज कंपेयर टू कम हैवी यूजर्स के। तो दोस्तों आपका यहाँ सोचना बिल्कुल गलत है। आप अपने फोन को बिल्कुल हंड्रेड परसेंट कैपेबिलिटी में उसकी यूज कर सकते हो, लेकिन ये जो रूल मैंने अभी थोड़ी देर पहले आप, आपको बताया, आप अपने स्मार्टफोन को 40 परसेंट से नीचे रखो मत। अगर बैटरी जा रही है, अगर आप फोन कोई टास्क कर रहे हो, कुछ यूज़ कर रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है। पाँच परसेंट भी हो जाएगी तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन जैसे ही उसका यूज़ खत्म हो तुरंत उसको चार्जिंग पे लगाओ, फोर्टी परसेंट से ऊपर कर दो। मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूं कि जिस भी परसेंटेज पे आप अभी हो, आज से दो तीन महीने चार महीने आप उसी बैटरी परसेंटेज पे ही होगे। मैंने अक्टूबर में और नवंबर में ये दो स्मार्टफोन परचेज किए हैं, जिसमें से आईफोन इलेवन तो मैं बहुत ही ज्यादा बहुत तगड़ा यूज करता हूं। आईफोन ट्वेल्व मेरा सेकेंडरी फोन है, इसको मैं इतना ज्यादा यूज नहीं करता, लेकिन इन दोनों की ही जो Battery health है वो हंड्रेड परसेंट पे है। और जिस टेक्निक के बारे में मैंने अभी बताया, इसी टेक्निक को यूज करता हूं। सिंपल एक फंडा आपको ध्यान रखना है कि अपने फोन को फोर्टी परसेंट से नीचे रखना नहीं है। अगर यूज करते करते चला जा रहा है तो कोई बात नहीं है, लेकिन उसको वापस फोर्टी परसेंट से ऊपर चार्ज कर लो। और आपको फोन चार्जिंग करते समय उसको एक बार अगर फोन चार्ज पे लगाते हो तो उसको एटलीस्ट नाइन्टी परसेंट तक चार्ज करो, उसके बाद निकाल लो। फिर आपके जैसे ही फिफ्टी परसेंट के आसपास पहुंचती है बैटरी, उसको फिर से चार्जिंग पे लगाओ, फिर से वो नाइन्टी परसेंट तक पहुंचे। तो ये आपके फोन की Battery health के लिए बहुत अच्छा होता है। तो दोस्तों जो हमारा ये पहला वाला बंदा था, ये काफी ज्यादा हैवी यूजर था, लेकिन उसका चार्जिंग साइकिल इतना गजब का था कि, कि उसको उसकी बैटरी लगभग वन थाउजेंड रीचार्ज दे सकती है, यानी कि वन थाउजेंड बैटरी साइकिल्स वो झेल सकती है उसकी बैटरी। लेकिन वहीं जो दूसरे बंदे का, यानी कि उसका फ़ोन का इतना यूज़ भी नहीं था, लेकिन उसकी चार्जिंग टेक्निक सही नहीं होने की वजह से उसको जो उसका स्मार्टफोन है या उसकी बैटरी है ये 500 से 600 रिचार्ज यानी कि 500 से 600 साइकिल्स ही प्रोवाइड करेंगी। तो ये काफ़ी बड़ा डिफरेंस आ जाता है। इसके अलावा एक प्रो टिप मैं और आपको बता देता हूँ, आपको वीक में एक बार अपने आईफोन को स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना चाहिए, यानी कि रीबूट कर लेना चाहिए, तो आपका स्मार्टफोन काफ़ी हेल्दी फील करता है, जैसे कि हम नहा के फील करते हैं। तो दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो। आई होप ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो की हर एक टेक्निक जो मैंने आपको बताई है उसको अगर आप फॉलो करते हो, उसके बाद मुझे नीचे कमेंट्स में बताओ कि आपकी Battery health पे क्या फ़र्क पड़ा है। और आई होप आप सबकी जो क्वेरीज हो वो सॉल्व हो गई हो। आई होप आपका जो स्मार्टफोन हो वो आपको काफ़ी अच्छा Battery health अब प्रोवाइड करे, और जिन भी लोगों की Battery health कम हो रही थी वो बिल्कुल भी ना हो, ऐसा हम आशा करते हैं। तो आई होप ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कर दो अपने जितने भी आईफोन वाले दोस्त, यार, मित्र, भाई, बंधु, सखा, सब तक पहुंचा दो, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा डिमांडिंग वीडियो था और इसमें मैंने हंड्रेड परसेंट आपको वो ट्रिक बता दी है जिससे आप इस Battery health को मेंटेन कर सकते हो। तो फटाफट से लाइक, लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो, हिट द बेल आइकन ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।